Accounting no problem में आपका स्वागत है। मैं हूं आरती। आगे बढ़ने से पहले हमारी आपसे प्रार्थना है, कृपया सोचें, आप डेटा एंट्री ऑपरेटर यानी बाबू बनना चाहते हैं या अकाउंटेंट? आप Tally का अधूरा ज्ञान प्राप्त करना चाहते हैं या उसके विद्वान बनना चाहते हैं? यदि आप अकाउंटेंट या विद्वान बनना चाहते हैं तो हमारा आपसे निवेदन है, इस वीडियो सीरीज की सभी वीडियोस को एक एक करके क्रमानुसार ही देखें। वीडियोस को क्रमानुसार देखने के दो तरीके हैं। पहला है हमारी वेबसाइट द्वारा और दूसरा हमारे यूट्यूब चैनल की प्लेलिस्ट द्वारा। Tally की इस वीडियो सीरीज के आज के अध्याय में आप जानेंगे कंपनी सिलेक्ट करना, बंद करना, ऑल्टर करना, डिलीट करना और साथ ही Tally बंद करने के तरीके के बारे में। इसके पहले वाली वीडियो में हमने आपको बताया था कि नई कंपनी कैसे बनाते हैं, साथ ही आपने कुछ अन्य महत्वपूर्ण बातों के बारे में जाना था। आगे बढ़ने से पहले आपको याद दिला दें कि सिर्फ वीडियो देखने से लाभ नहीं होगा। यदि आप इस वीडियो का सही लाभ लेना चाहते हैं तो जैसा आपको वीडियो में समझाया गया है ठीक उसी तरह दो तीन बार प्रैक्टिस जरूर करें। चलिए अब शुरू करते हैं आज का अध्याय, जिसमें सबसे पहले देखेंगे सिलेक्ट कंपनी के बारे में। सिलेक्ट कंपनी का उपयोग Tally में बनी हुई किसी भी कंपनी को ओपन करने के लिए किया जाता है। यहाँ हमने Tally ओपन कर लिया है। Tally ओपन करते ही दो स्थितियां हो सकती हैं। पहला, लिस्ट ऑफ सिलेक्टेड कंपनीज में कोई कंपनी पहले से ही ओपन हो। ऐसी स्थिति में हमें किसी अन्य कंपनी को खोलने के लिए एफ वन की प्रेस करना होगी। ऐसा करते ही लिस्ट ऑफ कंपनीज आ जाएगी। और दूसरी स्थिति में कंपनी इन्फो की विंडो दिखाई पड़ेगी। यहाँ सिलेक्ट कंपनी के लिए एस प्रेस करना होगा। देखिए, लिस्ट ऑफ कंपनीज आ गई है। अब आप जिस कंपनी को खोलना चाहते हैं डाउन एरो से उस पर जाकर एंटर प्रेस करें। और यदि आपने Tally में बहुत सारी कंपनियां बना रखी हैं तो कंपनी के नाम का पहला अक्षर टाइप करें। ऐसा करते ही उस अक्षर से शुरू होने वाली सभी कंपनियां हाईलाइट हो जाएंगी। इसके बाद अप या डाउन एरो की से उस पर जा करके एंटर प्रेस करें। ऐसा करते ही कंपनी खुल जाएगी। एक कंपनी ओपन होने के बाद यदि आप दूसरी कंपनी भी ओपन करना चाहते हैं तो एफ वन की प्रेस करें।
और यहाँ से पहले बताए अनुसार दूसरी कंपनी सिलेक्ट कर लें। गेटवे ऑफ Tally पर दो कंपनियां आ गई हैं, जिसमें से एक कंपनी बोल्ड अक्षर में दिखाई दे रही है, यानी यदि आप कोई भी काम करेंगे तो वो इस कंपनी में होगा। यदि आप दूसरी कंपनी में काम करना चाहते हैं तो जिस कंपनी में आपको काम करना है माउस से उस पर क्लिक करें, या फिर कंपनी बदलने के लिए एफ थ्री की प्रेस करें और यहां से दूसरी कंपनी सिलेक्ट करके एंटर प्रेस कर दें। दूसरा ऑप्शन है shut company यानी close company का, वो भी देख लेते हैं। जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है, इसका उपयोग हम किसी कंपनी को बंद करने के लिए करते हैं। वैसे तो हम इसके बारे में पिछली वीडियो में देख चुके हैं, फिर भी एक बार और समझ लेते हैं। आप यहाँ देख रहे हैं अभी हम गेटवे ऑफ Tally पर हैं और यहाँ दो कंपनियां खुली हुई हैं। उसमें से हम एक कंपनी बंद करना चाहते हैं तो उसके लिए ऑल्टर और एफ वन कीज को एक साथ प्रेस करें। ये देखिए close company की विंडो आ गई है और अभी Tally में जितनी भी कंपनियां खुली हुई हैं उनके नाम दिखाई पड़ रहे हैं। आप जिस कंपनी को बंद करना चाहते हैं उस पर जाकर एंटर प्रेस कर दें। ये देखिए लिस्ट ऑफ सिलेक्टेड कंपनीज में से वो कंपनी चली गई है। ऑल्टर और एफ वन से हम दूसरी कंपनी भी बंद कर देते हैं। अगला ऑप्शन है alter company. यदि आपने कोई कंपनी बनाई है और कंपनी बनाते समय जो डिटेल्स दी थी उसमें कुछ छूट गया था या उस डिटेल में कुछ परिवर्तन करना है तो वो ऑल्टर की सहायता से किया जा सकता है। अभी हम गेटवे ऑफ Tally पर हैं। जिस कंपनी को आप ऑल्टर करना चाहते हैं पहले उसे सिलेक्ट कंपनी की सहायता से ओपन कर लें। अब ऑल्टरेशन के लिए कंपनी इन्फो में जाना होगा। कंपनी इन्फो के लिए ऑल्टर और एफ थ्री कीज को एक साथ प्रेस करें। कंपनी इन्फो की विंडो आ गई है। यहाँ नीचे आप ऑल्टर देख रहे हैं, उसके लिए ए की प्रेस करें। देखिए आपने जो कंपनी सिलेक्ट करके ओपन की थी वो यहाँ दिखाई पड़ रही है। एंटर प्रेस करें। ये कंपनी ऑल्टरेशन विंडो आ गई है। यहाँ से आप जो भी चाहें, यदि कुछ नया जोड़ना हो तो वो, या कुछ चेंजेस करना हो तो वो कर सकते हैं। यहाँ पहले हम अपना पिन कोड चेंज करना चाहते हैं तो वो कर लेते हैं। इसको हम four five two zero zero one के स्थान पर four five two zero one zero कर रहे हैं। और पहले हमने अपना ईमेल आईडी नहीं डाला था, वो भी टाइप कर देते हैं। अब हमने जो भी चेंजेस किए हैं उन्हें एक्सेप्ट करने के लिए कंट्रोल और ए की प्रेस करेंगे।
हम एस्केप की प्रेस करते हुए गेटवे ऑफ Tally पर आ गए हैं। अब जो कंपनी खुली हुई है ऑल्टर और एफ वन की की मदद से उसे बंद कर देते हैं। ये हम गेटवे ऑफ Tally पर हैं। आइए देखते हैं कि यदि आप Tally में बनी हुई कोई कंपनी डिलीट करना चाहते हैं यानी स्थायी रूप से हटाना चाहते हैं तो वो कैसे कर सकते हैं। उसका प्रोसीजर भी करीब करीब वही है जो कंपनी ऑल्टर करने का है। पहले वो कंपनी सिलेक्ट करें जिसे आप डिलीट करना चाहते हैं। अब ऑल्टर और एफ थ्री कीज को प्रेस करें और फिर ऑल्टर के लिए ए की प्रेस करें। आपने जो कंपनी सिलेक्ट की थी वो दिखाई पड़ रही है। एंटर प्रेस करें। ऐसा करते ही कंपनी ऑल्टरेशन की विंडो आ जाएगी। अब यहाँ एक महत्वपूर्ण बात समझ लें कि किसी भी कंपनी को बहुत सोचने समझने के बाद ही डिलीट करें। यदि आपने कंपनी में कोई लेजर बनाए हुए हैं या कोई ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड किए हुए हैं तो एक बार कंपनी डिलीट होने पर उस कंपनी का पूरा रिकॉर्ड चला जाएगा, फिर आप उसमें से कुछ भी रिकवर नहीं कर पाएंगे। कंपनी डिलीट करने के लिए कंपनी ऑल्टरेशन विंडो पर ऑल्ट और डी कीज को एक साथ प्रेस करें। कुछ इस तरह की विंडो आएगी। यदि आप कंपनी डिलीट करना चाहते हैं तो वाई या एंटर प्रेस करें। ऐसा करते ही फिर एक विंडो आएगी जिसमें आपसे वापस कंफर्म किया जा रहा है कि क्या आप कंपनी डिलीट करना चाहते हैं। यस के लिए वाई प्रेस करें। ऐसा करते ही कंपनी हमेशा के लिए डिलीट हो जाएगी। हम सिर्फ समझने के लिए ये काम कर रहे थे, वास्तव में हमें इस कंपनी को डिलीट नहीं करना है, तो हम नो के लिए एन प्रेस कर रहे हैं। एस्केप की से वापस गेटवे ऑफ Tally पर आ जाएं। अब जो कंपनी खुली हुई है ऑल्टर और एफ वन की की मदद से उसे बंद कर देते हैं। अब हम समझेंगे Tally सॉफ्टवेयर क्विट करने के बारे में। Tally सॉफ्टवेयर से बाहर आने के लिए क्विट ऑप्शन है और इसके शॉर्टकट की है क्यू। कीबोर्ड पर क्यू प्रेस करें। यहाँ पूछा जा रहा है यस या नो। यदि Tally बंद करना चाहते हैं तो यस के लिए वाई या एंटर प्रेस करें और यदि Tally बंद नहीं करना चाहते हैं तो नो के लिए एन प्रेस करें। हम एन प्रेस कर रहे हैं। Tally बंद करने का एक शॉर्टकट भी है, कंट्रोल और क्यू कीज को एक साथ प्रेस करें। इस वीडियो में हमने कंपनी सिलेक्ट करने, उसे बंद करने, ऑल्टर करने, डिलीट करने और Tally सॉफ्टवेयर को बंद करने के बारे में जाना। अगले वीडियो में हम आपको बताएंगे कि Tally में लेजर बनाते समय ग्रुप का निर्णय चार्ट ऑफ अकाउंट्स की सहायता से कैसे करें।